परिचय। क्या तुम जानती हो कि जैविक वर्गीकरण क्या है? जीव विज्ञान में जैविक वर्गीकरण अथवा वैज्ञानिक वर्गीकरण एक विधि है जिसके द्वारा जीव विज्ञान जीवों को समूह एवं प्रकारों में बांटते हैं, जैसे कि वंश अथवा जाति। आधुनिक जैवीकरण वर्गीकरण का मूल कैरोलस लिनियस के कार्यों में है, जिन्होंने जातियों को सामान्य भौतिक गुणों के अनुसार वर्गीकृत किया है। इस वर्गीकरण का संशोधन डार्विन के उत्तराधिकार के सिद्धांत से तालमेल बिठाने के लिए होता रहा है। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। जैविक वर्गीकरण को परिभाषित करना, वर्गीकरण के इतिहास का अध्ययन करना, विभिन्न जगतों को पहचानना, द्विजगत वर्गीकरण को समझना, तीन जगत वर्गीकरण का अध्ययन करना, चतुर्जगत वर्गीकरण के बारे में जानना, पाँच जगत वर्गीकरण के बारे में जानना, छह जगत वर्गीकरण के बारे में समझना, मोनेरा जगत के गुणों को समझना, आद्य बैक्टीरिया की संरचना तथा गुणों का अध्ययन करना, you bacteria की संरचना तथा उनके गुणों का अध्ययन करना। वर्गीकरण का इतिहास। अरस्तु मिस्र के दार्शनिक थे, जिन्हें जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है। उन्होंने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया एनिमेलिया में जंतुओं को वर्गीकृत किया। अरस्तु के दो मुख्य समूह थे, एनेमा, बिना लाल रक्त वाले जंतु, अक्षेरुकी तथा इनेमा, लाल रक्त वाले जंतु, कशेरुकी। इनेमा को पुनः ओविपारा तथा विविपारा में बांटा गया। थियोफ्रास्टस ने पादपों को उनके रूप तथा संगठन के आधार पर वर्गीकृत किया। उन्होंने उसे वृक्ष, घास, छोटे घास, जड़ी बूटी के समूह में बांटा। थियोफ्रास्टस ने 480 पादपों को अपनी पुस्तक हिस्टोरिया प्लांटम में नाम दिया तथा वर्णन किया।
जोन रॉय ने पहली बार जंतु प्रजाति पद को प्रस्तुत किया तथा परिभाषित किया। उन्होंने अपनी हिस्टोरिया जेनरेलिस प्लांटेरम में अठारह हज़ार से अधिक पादपों तथा जंतुओं का वर्णन किया तथा जंतुओं की पहचान के लिए शब्द विकसित किए। वर्गीकरण की आधुनिक पद्धति की शुरुआत सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में शुरू हुई, जब कैरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक सिस्टेमा नेचुरा के दसवें संस्करण को प्रस्तुत किया। उन्होंने सामान्य गुणों के आधार पर यह भी पहचाना कि विभिन्न प्रजातियों को वृहतर प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है, जिसे उन्होंने टेक्सॉन कहा। वर्गीकरण की पद्धति। जीवों के वर्गीकरण की भिन्न भिन्न विधियाँ हैं। जगत की संख्या के अनुसार वे निम्नलिखित हैं। द्विजगत पद्धति, तीन जगत पद्धति, चार जगत पद्धति, पाँच जगत पद्धति, छह जगत पद्धति। वर्गीकरण की द्विजगत पद्धति। अरस्तु के काल से ही जीव विज्ञान ने सजीव जगत को दो जगतों में विभाजित किया। वे हैं पादप तथा जंतु जगत। कैरोलस लीनियस ने भी सजीवों को दो भागों में विभाजित किया, जंतु के लिए एनिमेलिया तथा पादपों के लिए वेजिटेबिलिया। उस काल में दो जगत पद्धति बिल्कुल तर्कयुक्त था, क्योंकि पादप तथा जंतु स्पष्ट विभेदित हो सकते थे। वर्गीकरण की तीन जगत पद्धति। जर्मन प्रकृतिविद अर्नेस्ट हेकल ने 1866 ईस्वी में अपने जनरल मॉर्फोलॉजी डेर ऑर्गेनाइजेशन में एक कोशिकीय प्रोटोजोआ तथा शैवाल को शामिल किया तथा तीसरा किंगडम प्रोटेस्टा को जन्म दिया। प्रोटेस्टा का अर्थ होता है शवों में प्रथम अथवा आदिकालीन।
वर्गीकरण की चार जगत पद्धति। 1930 में फ्रांसीसी समुद्री जीव विज्ञानी एडवर्ड चेट्टन ने जीवों के दो प्रकारों, प्रोकैरियोट जिसमें केंद्रक का अभाव था तथा यूकैरियोट अधिक जटिल जीव जिसमें केंद्रक था की पहचान की। 1938 में अमेरिकी जीव विज्ञानी हावर्ड एफ कोपलैंड ने चौथे किंगडम मोनेरा प्रोकैरियोटा को निर्मित किया, जिसे अब किंगडम प्रोकैरियोटा कहा जाता है। वर्गीकरण की पाँच जगत पद्धति। उन्नीस सौ उनहत्तर में अमरीकी परितंत्र विद रॉबर्ट एच व्हिटेकर ने प्रतिपादित किया कि फंजाई अन्य सूक्ष्म जीवों से काफ़ी अंतर रखता है, जिससे उसे एक अलग किंगडम नाम दिया गया। इन्होंने वर्गीकरण की पाँच जगत पद्धति को जन्म दिया। इसके अंतर्गत था मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, कवक, प्लांटे, पादप एवं एनिमेलिया जंतु। पाँच जगत वर्गीकरण कोशिका की जटिलता, जीवों की जटिलता, पोषण के प्रकार तथा मुख्य पारितांत्रिक भूमिका पर आधारित है। विटेकर की योजना को सजीवों के तार्किक वर्गीकरण के रूप में आज भी व्यापक स्वीकृति मिली है। वर्गीकरण की छह जगत पद्धति। हाल ही में वर्गीकरण की छह जगत पद्धति को तीन सूक्ष्म जीव विज्ञानियों कार्ल वुएस, ओ कंडलर तथा एम एल वीलिस ने 1990 में प्रस्तावित किया। वुएस, कंडलर तथा वीलिस ने सभी जीवों को तीन मुख्य समूहों में प्रस्तावित किया, जिसे डोमेन या प्रांत कहा गया तथा जो किंगडम स्तर यूकैरिया, बैक्टीरिया तथा आर्किया से ऊपर था। वुएस की पद्धति में प्रांत यूकैरिया छह जगत के चार जगतों प्रोटिस्टा, फंजाई, पादप तथा जंतु जगत को शामिल करता है। अन्य दो प्रांतों में से प्रत्येक में सिर्फ़ एक जगत है। प्रांत बैक्टीरिया में किंगडम यूबैक्टीरिया तथा प्रांत आर्किया में किंगडम आद्य बैक्टीरिया। पाँच जगत के गुण। कोशिका के प्रकार। कोशिका भित्ति, नाभिकीय झिल्ली, शरीर संरचना, पोषण के प्रकार।
किंगडम मोनेरा। किंगडम मोनेरा के अंतर्गत प्रोकैरियोटिक आता है। उनमें केंद्रक झिल्ली का अभाव होता है। वे प्लास्टिड्स, माइटोकॉन्ड्रिया तथा विकसित 9 प्लस टू स्ट्रैंड फ्लैजेला से वंचित होते हैं। मोनेरा की कोशिकाएँ अति सूक्ष्म होती हैं। वे प्रायः एक कोशिकीय जीव होते हैं। पोषण के मुख्य प्रकार अवचूषण हैं, किंतु इनके कुछ समूह प्रकाश संश्लेषी अथवा कैमोसिथैंक्टिक होते हैं। प्रजनन साधारणतः विखंडन अथवा मुकुलन द्वारा अलैंगिक होता है। प्रोटोसेक्सुअल घटना भी घटित होती है। अधिकांश जीवों में दृढ़ कोशिका भित्ति होती है। उदाहरण Anabaena, Nostoc, Oscillatoria, bacteria. Kingdom Monera अथवा प्रोकैरियोटा को दो उपजगतों आद्य बैक्टीरिया तथा you bacteria में बांटा गया है। आद्य बैक्टीरिया। अधिकांश आद्य बैक्टीरिया स्वपोषी होते हैं। आद्य बैक्टीरिया अपने उपापचयी क्रियाओं को करने के लिए आवश्यक ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के ऑक्सीकरण से प्राप्त करते हैं, जैसा कि आवश्यक गैसें अमोनिया NH3, methane CH4 अथवा हाइड्रोजन सल्फाइड H2S, जिससे एक एमिनो अम्ल तथा प्रोटीनों का निर्माण होता है। आद्य बैक्टीरिया को तीन समूहों में बांटा गया है: मैथनोजेन्स, थर्मोएसिडोफिलस, हैलोफिलस। मैथनोजन अपनी उपापचयी क्रियाओं के परिणाम स्वरूप मीथेन का निर्माण करते हैं। ऑक्सीजन की उपस्थिति में मैथनोजेन की मृत्यु हो जाती है। इस प्रकार वे दलदली तथा कच्छ क्षेत्र में पाई जाती है, जिसमें सभी ऑक्सीजन अन्य जीवधारियों द्वारा ग्रहण कर लिए जाते हैं जो इन वातावरणों में वास करते हैं। दलदलों और कच्छ की मीथेन गंध विशेषता का कारण मिथेनोजेन ही है। थर्मोएसिडोफिलस अत्यधिक गर्म तथा अम्लीय वातावरणों में वास करते हैं, जैसा कि गर्म झरने। कई थर्मोएसिडोफिलस हाइड्रोजन सल्फाइड को अपनी ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयोग करते हैं। हैलोफिलस अत्यंत लवणीय वातावरण में जीवित रहते हैं, जैसे ग्रेट सॉल्ट झील तथा मृत सागर, जो कि अत्यधिक क्षारीय वातावरण है।
You bacteria bacteria की प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में एक बाह्य कोशिका भित्ति होती है जो प्लाज्मा झिल्ली को घेरता है, जो अंततः अक्षीय राइबोसोम से युक्त साइटोप्लाज्म को घेरता है। उनमें साधारणतः केंद्रक क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्ड्रिया जैसे संलग्न अंगों की झिल्ली का अभाव होता है। डीएनए की वर्तुल स्ट्रैंड, जो कोशिका न्यूक्लियोइड के एक भाग में प्रायः कुंडलित होते हैं, एक क्रोमोसोम के रूप में काम करता है। उपापचयी क्रियाएँ जैसे कि इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण तथा प्रकाश संश्लेषण प्लाज्मा झिल्ली में होता है, जो कभी-कभी कोशिका के अंतरंग भाग की ओर मुड़ती है। बैक्टीरिया की सबसे सामान्य आकृति छड़ाकार, जिसे बैसिलाई गोलाकार, जिसे कोकाई तथा कॉर्कस्क्रू की आकार, जिसे स्पाइरिला कहते हैं। बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति में अद्वितीय पदार्थ पेप्टाइड होता है। ग्राम स्टैनिंग तकनीक बैक्टीरिया में कोशिका भित्ति रचना के दो प्रकारों में भेद करता है, जो उन्हें ग्राम धनात्मक तथा ग्राम ऋणात्मक के रूप में वर्गीकृत करने में हमारे सहायक हैं। अनेक बैक्टीरिया गतिशील होते हैं तथा इनमें एक या अधिक फ्लैजेला होते हैं। You bacteria निम्न आठ प्रकार के होते हैं: एक्टिनोमाइसिस, कीमोऑटोट्रॉफ, साइनोबैक्टीरिया, एंटेरोबैक्टीरिया, ग्लाइडिंग तथा मुकुलन बैक्टीरिया, स्यूडोमोनास, रिकेटिसियासिस तथा क्लेमाइडियास, स्पाइरोचैट्स। एक्टिनोमाइसिस बीजाणु उत्पन्न करने वाले जाल शाखित तंतुमयी ग्राम धनात्मक मृदा बैक्टीरिया हैं। कीमोऑटोट्रॉफ एक बैक्टीरिया है जो अपनी ऊर्जा अकार्बनिक रसायनों से प्राप्त करते हैं। साइनोबैक्टीरिया प्रकाश संश्लेषी बैक्टीरिया का एक रूप है जो समुद्री तथा स्वच्छ जल वातावरण में सामान्य गहरे पिगमेंट वाले होते हैं तथा प्रदूषित जलों में पुष्पन उत्पन्न करते हैं। एंटेरोबैक्टीरिया ग्राम ऋणात्मक छड़ाकार बैक्टीरिया है जो बीजाणु उत्पन्न नहीं करते हैं। प्रायः वायवीय परपोषी रोगवाहक होते हैं तथा ब्यूबोनिक प्लेग तथा हैजा उत्पन्न करते हैं। ग्लाइडिंग तथा मुकुलन बैक्टीरिया ग्राम ऋणात्मक होते हैं जो ग्लाइडिंग गति प्रदर्शित करते हैं। स्यूडोमोनास पोलर फ्लैजेला वाले ग्राम ऋणात्मक परपोषी हैं जो मृदा बैक्टीरिया का सामान्य रूप हैं तथा कुछ पादपों के रोगवाहक हैं। रिकेटिसियस तथा क्लेमाइडियस लघु ग्राम ऋणात्मक अंतराकोशिकीय परजीवी हैं जो मानव के रोगवाहक हैं। रिकेटीसियस तथा क्लेमाइडियस लघु ग्राम ऋणात्मक अंतरकोशिकीय परजीवी हैं जो मानव के रोगवाहक हैं। स्पायरोकीट्स दोनों सिरे पर फ्लैजेला युक्त लंबी कुंडलित कोशिकाएँ होती हैं जो जलीय वातावरण में समान होते हैं तथा रोगवाहक होते हैं। क्या आप जानते हैं? क्लासिकल टैक्सोनॉमी मॉर्फोलॉजिकल गुणों पर आधारित है। फाइलोजेनेटिक टैक्सोनॉमी की शुरुआत एंगलर तथा प्रेंटल ने किया था। क्लेडोग्राम क्लेडिसाटिक में एक शाखित डायग्राम है, जो उनके व्युत्पन्न गुणों के संबंध में प्रजातियों के बीच संबंध निरूपित करते हैं। कैरोलस लीनियस ने फाइलम तथा प्रोटिस्टा शब्दों को सृजित किया था। लाल डाटा पुस्तक विलुप्त तथा संकटग्रस्त जीवधारियों का रिकॉर्ड रखता है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। पादपों तथा जंतुओं का जैविक वर्गीकरण सर्वप्रथम अरस्तु ने सरल मॉर्फोलॉजिकल गुणों के आधार पर प्रतिपादित किया। लीनियस ने सभी जीवधारियों को बाद में दो जगतों, प्लांटा तथा एनिमेलिया में वर्गीकृत किया। व्हिटेकर ने एक विस्तृत पाँच जगत वर्गीकरण, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटा तथा एनिमेलिया प्रस्तावित किया। पाँच जगत वर्गीकरण के मुख्य आधार कोशिका संरचना, शरीर संगठन, पोषण की विधि तथा प्रजनन तथा फाइलेजेनेटिक संबंध थे। पाँच जगत वर्गीकरण में बैक्टीरिया को मोनेरा किंगडम में शामिल किया गया है। बैक्टीरिया वितरण में समकालीन है।